Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वह है आपके ट्वेल्थ की geology. सो geology जनरली आप लोग जानते होंगे, अपने बेसिक इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आप लोग ने पढ़ा होगा। Geology मतलब क्या? जियो मतलब अर्थ की लॉजी करते हैं, तो हम लोग इसमें पूरा का पूरा अर्थ के बारे में पढ़ाई करते हैं। कभी-कभी हम लोग थोड़े आउटसाइड स्पेस इवेंट्स भी पढ़ते हैं, लेकिन उसका रिलेशन भी अर्थ से ही जोड़ के पढ़ते हैं, जैसे कि सोलार स्टॉर्म। सोलार स्टॉर्म क्या होता है? ये सन से आते हुए, S T O R M sorry, solar storm, ये सन से आने वाली रेडिएशंस हैं जो अर्थ को इंपैक्ट करती हैं। नो डाउट ये अब अर्थ से बाहर है, लेकिन इसका इंपैक्ट अर्थ पे है, तो इसे हम लोग पढ़ते हैं geology के अंदर ही। तो ऐसे कुछ चीजें आप पाओगे, otherwise everything is linked with the earth study only. तो स्टार्ट करते हैं गाइस। जो भी इस चैनल पे पहली बार आए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसे अगर जो पहले से हमारे हैं इसके सब्सक्राइबर चैनल के, वो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि उन्हें ये सीरीज कैसी लगी। और जो भी वीडियोस आप चाहते हैं वो हम प्रोड्यूस करने को रेडी हैं, और इसे आपके एग्जाम से पहले जितना भी हो सकता है उसे उतना जल्दी हम लोग वापस वापस प्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं Introduction से। Away from the bustling noise of crowded cities और man-made activities, जो, जो भी हो रहा है आजकल जो है वो आदमी ने बनाया, आप जो जो भी सराउंडिंग में देखते हो। The earth appears like a stable, calm, peaceful planet in tranquillity of the nature. <clears throat> मतलब क्या, जैसे आप अगर आप आउटसाइड स्पेस से देखो तो लगता है कितना शांत है। जब भी स्पेस में हम लोग, जब स्पेस से हम लोग अर्थ का इमेज देखते हैं, अर्थ रिवॉल्व होते वक्त, तो लगता है कितना पीसफुल है, सब शांति से। वैसे ही नीचे आओ तो लगता है कितना नॉइस, कितना पॉल्यूशन है। It is however a highly dynamic planet. Dynamic मतलब क्या, बहुत सारे चेंजेस होते हैं। अरे चेंजेस मतलब क्या, अर्थ तो खुद रोटेट हो ही रही है, अर्थ के ऊपर कितने सारे चेंजेस हो रहे हैं, कितना इरोजन, कंस्ट्रक्शन सब चालू है। तो बहुत ज्यादा dynamic प्लैनेट है, similar to all other planet in the solar system. मतलब क्या, हम तो कर रहे हैं ये ह्यूमन एक्टिविटी के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन ऐसे समझिए हम माउंटेन्स हैं, माउंटेन्स पे गर्म हवाएं चलती हैं, उसे इरोड करती हैं। इरोड करने मतलब क्या, उसको घसना। तो ये हर जगह चालू है, हर जगह। फिर ये मॉलिक्यूल नीचे आते हैं तो ये क्या करते हैं, जमा होके ये भी कुछ स्ट्रक्चर बनाते हैं। ये हर एक प्लैनेट पे चालू है। तो आपको हमेशा जब भी ये पढ़ाई करें तो आपको हमेशा मैन के क्रिएशन के रिलेट करके नहीं जोड़ना है, आ, हमको अर्थ को इमेजिन करके सोचना है, इसलिए वहां पे लिखा है सब प्लैनेट में ये सब चेंजेस हो रहे हैं, वो भी रिवॉल्व करते हैं। And is orbiting around the sun at 30 kilometre per second के हिसाब से। तो सब लोग ऑर्बिट कर रहे हैं, समझ रहे हैं, घूम रहे हैं सन के around. It is also internally dynamic. Earth है ये, <clears throat> ये अर्थ है, तो ये इसके अंदर भी आज देखोगे आप लोग, ये बहुत सारे इसमें लेयर्स हैं। जैसे कि हम लोग जनरली जानते हैं बचपन से, क्रस्ट, मैंटल और कोर है, ठीक है। तो इसी तरह से अंदर के भी चेंजेस बहुत होते हैं। आप लोग शॉक हो जाओगे जान जान के कि इतनी सारी चीजें अर्थ के अंदर हैं। हम जो एक्सप्लोर करते हैं, जो हम कुछ जो भी माइंस मिनरल्स निकालते हैं, वो हम लिथोस्फीयर से, अर्थ के छोटे से पार्ट से निकालते हैं। अर्थ खुद में बहुत ज्यादा डीप है और 6000 किलोमीटर से भी ज्यादा उसका सेंटर है, कोर है। सो, ये ध्यान रखना। तो अंदर भी बहुत सारे चेंजेस होते हैं। आप लोग जान के और एक शौक हो जाएंगे कि अंदर हमको लगता है कि सब लोग सब कुछ सॉलिड होगा, नहीं, वहां पे फ्लूइड मटेरियल भी है, fluid in the sense liquid material भी अवेलेबल है। उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है, जो मैग्मा, जो लावा बाहर आता है वोल्केनो से। अगर मैं बोलूं, आप कोई पूछ दो कि भाई कैसे ये पॉसिबल है, तो वोल्केनो देख लो ना, लावा आता है गर्म, ठीक है। Internally as evident from the phenomena of plate tectonics and plate tectonics operating, operating through the geological ages. What is plate tectonics? जो अर्थ है ना, अर्थ, तो ये जनरली क्या बोलते हैं कि आप कैसे देखिए, अगर मैं अर्थ को समझो ऐसे फ्लैट, इसको खींच के एक सीधा पट्टा बना दूं, तो इसमें बहुत सारे प्लेट्स हैं, ऐसे ऐसे प्लेट्स हैं। मैं एक बार सिर्फ डायग्राम बना के बताता हूँ, ये आपको नेक्स्ट काम आएगा इसलिए इमेज रखा है। समझिए, अर्थ पे आप लोग मैप ऐसे मैं टू डी में ड्रॉ करूँ तो इसके ऊपर बहुत सारे प्लेट्स हैं। जैसे कि अगर ये मैं नॉर्थ अमेरिका ड्रॉ कर दूं, फिर यहाँ से कनेक्टेड है साउथ अमेरिका, यहाँ यूरोप है, नीचे अफ्रीका, ठीक है, इस तरह से। फिर आता है ये वेस्ट एशिया, फिर सब कंट्रीज, यहाँ पे इंडिया लाइक कंट्री, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया। तो ये सब क्या है, ये प्लेट्स हैं, इनको बोलते हैं प्लेट्स हैं। ये प्लेट्स मतलब क्या, ये, ये अर्थ है ना, अर्थ के समझिए उसके ऊपर ऐसे लेयर हैं, ये ऐसे लेयर हैं जो हमें दिखते नहीं है, जो जियोलॉजिस्ट स्टडी करते हैं इस तरह से। और ये रियलिटी है, मैं आपको एंड ऑफ दिस, जब भी हम लोग ये खत्म करेंगे सिलेबस, आपको बिलीव हो जाए कि ये सब चीजें हैं, ऐसे हैं। हम जो देखते हैं, हम यहाँ पे ऐसे हमको लगता है कि सब जुड़ा हुआ है, हम ऊपर से देख रहे हैं, लेकिन रियल में क्या है, ये प्लेट्स हैं और ये प्लेट्स मूव होते हैं। इसी बात पे आपको एक बता दूं कि जो आप देखते हो कि हमारा इंडिया नॉर्थ हेमिस्फीयर में, लेकिन इंडिया पहले साउथ हेमिस्फीयर में था।
ये यहाँ था और यहाँ से ट्रैवल कर करके कर करके ये आज यहाँ पहुँचा है, ठीक है। अरे बहुत अजीबो गज-, अ, गरीब कहानी बोलते हैं ना हम लोग की, आ, हिस्ट्री क्या खतरनाक है। आप लोग ज्योग्राफी और Geology जब जानोगे चीज़ों की तो आप और ज़्यादा शौक हो जाओगे। बाय द वे, कोई मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दे कि डिफरेंस क्या है ज्योग्राफी और Geology में, बेसिक सा डिफरेंस है, और वो बता देंगे आप मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो प्लेट्स का मतलब समझ चुके हैं और इसका मूवमेंट होता रहता है। तो ये अ, हमारी जो इंडियन प्लेट है ये भी मूव होती रही है, इसलिए ऊपर तो नीचे आपको स्ट्रक्चर पूरा बता दिया, राउंड थ्री डी फॉर्मेट में कैसा दिखता होगा और सरफेस पे कैसा दिखता है, दोनों बता दिया आपको मैं। Earth on its surface is undergoing many, surface की बात कर रहा है, कोर की नहीं, अंदर की बात नहीं कर रहा, सरफेस की, many dynamic processes as expressed by the activity of oceans, rivers, glaciers, winds, atmospheric circulation. जैसे कि एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन क्या होता है, आपने नॉर्मल अपना वाटर साइकिल पढ़ा है अपने स्कूल में, वही एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन है कि आप, आ, इवेपोरेशन होता है, उससे बादल बनते हैं, फिर बादल मूव होते हैं, फिर बारिश गिराते हैं, फिर बारिश अगर पानी कहीं और जाता है तो फिर इवेपोरेट, तो ये सर्कल है, इसे बोलते हैं एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन। एटमॉस्फेयर में इसका सर्कुलेशन देखिए सर्कुलर टाइप हो गया। दूसरा क्या आप देख रहे हैं, ओशियन मूव होता है, मतलब ओशियन का वाटर मूव हो रहा है, रिवर्स मूव हो रहे हैं, रिवर्स का इवन रिवर्स के डायरेक्शन, पहले रिवर्स ऐसे बहती थी इस डायरेक्शन, अब रिवर्स थोड़ा सा ऐसे बह सकती है। जी हाँ, ये चेंज होता रहता है ओवर द ईयर। ग्लेशियर, ये भी खुद ये माउंट ग्लेशियर आपको शायद से पता है कि नहीं, ग्लेशियर जो माउंटेन पे रहते हैं वो उसको इरोड करते रहते हैं, काटते रहते हैं हमेशा, तो वो खुद तो नीचे आते ही रहते हैं हर साल, जो बोलते हैं ना कि मेल्ट होके नीचे आते हैं, लेकिन जब वो नीचे, जब वो बहुत ठंडी रहती है और जब वो मूव होते हैं तो वो माउंटेन पे स्क्रैच करते हुए जाते हैं। ऐसे विंड्स, विंड्स खुद तो मूव हो रहे हैं, लेकिन आपको हर चीज़ को और लिंक करके पढ़ना है कि ये माउंटेन्स हुआ, ये सबको इरोड करते हैं, ये लोग एक जगह की मिट्टी को उड़ा के दूसरी जगह ले जाते हैं, जमा करते हैं और नया कुछ बनाते हैं। We can distinguish the earth's dynamism, dynamism मतलब अर्थ में जो चेंजेस हैं, into the orbital and planetary dynamic and the surface dynamic और अर्थ सरफेस प्रोसेसेस। मतलब क्या, अगर ये समझिए एक सेकेंड, ये सन है जो रेडिएट होता रहता है हमेशा, समझिए बड़ा बना देता हूँ, ये सन है ऐसे, उसमें भी लेयर बहुत सारे रहते हैं, उसमें भी फोटोस्फीयर करके बहुत सारे कीमोस्फीयर लेयर होते हैं। ये हमारा अर्थ है, तो यहाँ पे भी अर्थ देखिए डायरेक्टली हमेशा मूव होता रहता है, अभी हम लोग क्या बोलते हैं, अर्थ थोड़ा टिल्टेड है 23 एंड हाफ डिग्री टुवर्ड्स नॉर्थ में। इसके मालूम है ये हर साल मतलब कुछ सालों के बाद ये ट्विस्ट हो जाता है, मतलब क्या, ये उल्टा होके कई करोड़ों साल बाद साउथ वाला पोल यहाँ पे, यहाँ पे अभी नॉर्थ इसकी तरफ फेस कर रहा है ना, कुछ सालों बाद साउथ फेस करेगा उसको। जी हाँ, अर्थ में भी ये चेंजेस होते हैं, इतने सारे चेंजेस हैं, ये सब पढ़ा जा चुका है, ठीक है, और इसके एविडेंसेस भी दिए गए हैं। तो ये वाले चेंजेस जो हो रहे हैं, जो चेंजेस होते हैं सन के अकॉर्डिंग, तो इसे बोला है ऑर्बिटल। और खुद अर्थ के ऊपर जो चेंजेस हो रहे हैं, सो दो टाइप के चेंजेस। इसी को आगे चल के जब आप अपने डिग्रीज में पढ़ते हो या जब भी गवर्नमेंट एग्जाम के में पढ़ते हो, और आपकी अगर यूपीएससी से एग्जाम है जहाँ पे आपका ऑप्शनल अगर आप <clears throat> चुनते हो कि ज्योग्राफी या Geology हो, तो वहां पे इसे अर्थ मूवमेंट और अर्थ मूवमेंट ये दो पार्ट में अलग करके पढ़ते हैं यहाँ पे। लेकिन दोनों में सबको कंफ्यूजन रहता है कि अर्थ मूवमेंट में कौन सा अर्थ के ऊपर का मूवमेंट है और कहाँ पे अर्थ खूब मूव हो रही है, ठीक है। तो इस तरह दिखना है अर्थ मूवमेंट। तो अर्थ की कैसी मूवमेंट हो रही है अराउंड सन, और अर्थ मूवमेंट मतलब अर्थ के ऊपर कौन सी मूवमेंट हो रही है। इसी को यहाँ पे बोला गया है दो टाइप के चेंजेस, कि एक ऑर्बिटल या ऑर्बिटल और प्लानिटरी डायनामिक्स, और दूसरा क्या होता है अर्थ के सरफेस को। इसलिए देखिए ये आप ये बोला ना अर्थ के बाहर का प्रोसेस बता रहा है फर्स्ट वाला चेंज जो ए वाला है, लेकिन इसका रिलेशन अर्थ से ही रखा है हमने। And C is the internal dynamism, मतलब क्या, अब अर्थ का सरफेस का हो गया, अब अर्थ के अंदर का, और ये जनरली इसी टॉपिक के अर्थ मूवमेंट के अंदर ही आता है। तो surface movement and core movement, इस तरह से इसी में डिवाइड कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे हमें तीन प्रकार के चेंजेस बताएंगे, तो आपको एग्जाम में यही लिखना है। इंटरनल डायनामिक्स समझ गए, पहला सन एंड अर्थ का, दूसरा अर्थ का सरफेस, थर्ड अर्थ के अंदर का। जो आप जहाँ पे खड़े उसके नीचे आप जाओगे तो वहां पे भी चेंजेस हो रहे हैं, जहाँ पे मैंने बताया तो वहां पे लिक्विड भी है अंदर, वो हम आगे देखेंगे। आज, आ, आज नहीं, पॉसिबली नेक्स्ट लेक्चर्स में हम लोग वो सब पढ़ेंगे। This chapter describes the internal dynamics of earth. तो ये चैप्टर हम लोग क्या पढ़ेंगे, इंटरनल मतलब अर्थ के अंदर क्या हो रहा है। <coughs> It is therefore necessary to learn about the internal structure, interior of the earth in order to understand the expression on the surface by the processes such as place, plate tectonics. बहुत सही बात बोल दी, इसे मैं लिंक करके बताऊं कि इसने क्या बोला है। एक सेकेंड, हाँ ये क्या बोल रहा है समझिए, ये अर्थ है, मैं अर्थ का ये लिथो अंदर जा रहा हूँ, या आप यहाँ पे खड़े हो ऊपर, मैं अंदर जा रहा हूँ, ये लिथोस्फीयर हो गया ऐसा अंदर, ऐसे बहुत सारे लेयर हैं, फिर मेंटल आता है, फिर कोर आता है। तो ये बीच वाला ये मेंटल है, ये हमारा क्रस्ट है, ये कोर है।
इसलिए आप लोग जो बेसिक जानते हो वो सब जानना बहुत ज़रूरी है इसके पहले। तो ये प्रोबेबली शायद से सिक्स और सेवन स्टैंडर्ड में आपको इसके बारे में बताया गया है और एट स्टैंडर्ड में भी है। तो ये जो मूवमेंट होते हैं, समझे इसके अंदर जो मूवमेंट हो रहे हैं, तो ये मूवमेंट चेंजेस लाते हैं अर्थ के सरफेस के ऊपर। सो हम लोग इसे कैसे कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में बोलते हैं कि internal changes brings changes on the surface of the earth. इसमें वो लोग ने क्या बोला है, प्लेट टेक्टोनिक। प्लेट टेक्टोनिक मतलब समझिए ये प्लेट यहाँ से यहाँ मूव हो गई, तो ये अपने से नहीं मूव होती, ये अंदर हमेशा जो, चलिए बताता हूँ, आयरन का मैग्मा होता है, मैग्मा ये हमेशा चेंज होता है, तो इसके वजह से हमारे अर्थ के अंदर मैग्नेटिज्म भी है, ये लिक्विड, यही लिक्विड लेयर है, मॉल्टेन आयरन है वहां पे या मैग्मा है, और हमारे सरफेस पे भी चेंजेस आते हैं। तो ये इसका मूव होना, ये आयरन मैग्मा का अर्थ के अंदर मूव होना इसका रीजन होता है। आई होप आपको चीजें समझ में आ रही हैं, क्योंकि आगे आपको ये सब चल, ये सब चीज लिंक करना है। तो अभी के लिए क्या याद रखेंगे आप कि अर्थ के अंदर के चेंजेस, चेंजेस लाते हैं अर्थ के सरफेस के ऊपर। क्यों? क्योंकि देखिए जैसे मैं बोला अंदर जब अर्थ रोटेट हो रहा है तो ये मैग्मा भी रोटेट होता रहता है, देखिए इस तरह से, और ये हलचल पहुंचती है ऊपर तक। तो हमको एग्जाम्पल दिया है प्लेट टेक्टोनिक का, लेकिन आप लोग को मैं बता दूं कि ये जो हलचल हो रही है इससे क्या अर्थ के अंदर चेंजेस आएंगे कोर के अंदर। तो इसका सबसे अच्छा एग्जांपल आप ले सकते हो अर्थक्वेक। जो क्वेक, अर्थक्वेक जो अर्थ कांपती है ना, बोलते हैं क्वेकिंग ऑफ द अर्थ, या तो वोल्केनो। ये जब अंदर चेंज होते हैं, जैसे कि ये प्लेट ढीली हो जाए, यहाँ की टूट जाए, तो वो वाइब्रेशन लाती है और ऊपर के सरफेस को हिला देती है पूरा, लेकिन वो हिलाने वाला वाइब्रेशन नीचे भी हिलता रहता है। सब ये सब चेंजेस इंटरनली लिंक्ड हैं। लेकिन इरोजन जैसा चीज है जहाँ पे सरफेस ज्यादा डोमिनेट है, जैसे कि हवा घसती है पहाड़ को, नदी घसती है पहाड़ को, तो ये सब सरफेस फिनोमेना है। ठीक है, तो चलते हैं हम चैप्टर में आगे। इंटीरियर ऑफ द अर्थ, पहला topic, the earth evolved as a planet from solar nebula at about four five, four, four point five six G A. What is G A? G A का मतलब होता है गीगा एनम।
मतलब क्या, बिलियन ईयर्स, ये बिलियन ईयर्स हैं, बिलियन, बिलियन हमारे चैनल के नाम से मैच खाता है बिलियन, हमारे चैनल का नाम Billion Education, ये है बिलियन ईयर्स। सो आपको पहले तो टर्म है solar nebula. What is nebula? Nebula क्या था, जब आप लोग अगर बिग बैंग थियरी पढ़े होंगे, क्योंकि ये देखिए चैप्टर ऐसा डिमांड कर रहा है ना कि आप लोग बहुत सारी चीजें ऑलरेडी जानते हो। अब बिग बैंग जो थियरी थी उसमें क्या बोल रहे थे कि पूरे यूनिवर्स, पहले देखिए इसमें दो थियरी है, इसमें एक बता दी कि पूरा यूनिवर्स ऐसे फैला हुआ था, फिर अचानक से क्या हुआ, ये जमा हुआ, ये एक मिनट मास, मिनट मास मतलब बहुत छोटा जिसे आप देख नहीं सकते, मिनट मास पे इनफाइनाइट प्रेशर और टेम्परेचर का इफेक्ट था, प्रेशर पड़ा और ये अल्टीमेटली फूट गया, और फूटने से क्या हुआ, डस्ट बना, dust, dust, dust of particles and gases, particles and gases. अब ये क्या किए, देखिए आपको मैं बताता हूं, अगर जिन्होंने नहीं भी बिग बैंग थ्योरी पढ़ी वो यहां से सीख लें। तो इसके बाद बोलते हैं विद इन मिली सेकेंड्स में ही, मिली सेकेंड्स गाइस सही बोल रहा हूं मैं, आप लोग सेकेंड भी मत सोचिए, मिली सेकेंड्स में ही। अब ये जो पार्टिकल्स थे, ये यूनिवर्स की बात कर रहा हूं मैं, कई यूनिवर्स इससे बने, ये अर्थ की बात नहीं हो रही है सिर्फ कि अर्थ Solar system क्या, अपने कैनवास को दिमाग के बढ़ाइए। हम जो ये बोल रहे हैं, हमारी जो गैलेक्सी है मिल्की वे, ये तो बहुत छोटा पार्ट है इसमें, ऐसे पूरे यूनिवर्स के बारे में बोल रहा हूं मैं। तो मिली सेकेंड में क्या हुआ, ये पार्टिकल्स नजदीक आने लगे और रिवॉल्व होने लगे, तो सबके अपने अपने यूनिवर्स बन गए, और यूनिवर्स के अंदर गैलेक्सी आ गए, और गैलेक्सी के अंदर बहुत सारे Solar system, और ये जो जो जिसके जिसके अराउंड रिवॉल्व हो रहा था उस तरह से सिस्टम बनने लगा। तो ये जो डस्ट है इसे बोलते हैं नेबुला। नेबुला मतलब क्या, न्यू बॉर्न भी होता है ना, तो ये न्यूली बॉर्न था मिनट पार्टिकल से, इसके बाद सब प्लैनेट बने और ये सब चीजें आने लगी। और इसमें अभी ये है नहीं, इसी की सच्चाई को जानने के लिए नासा और बहुत सारे कंट्रीज स्पेस एक्सप्लोरेशन करते हैं। स्पेस एक्सप्लोरेशन का बहुत सारा यूज है। एक तो पहले आज की हमारी जो ज़िंदगी है जो सैटेलाइट की वजह से अच्छी हो पाई वो, दूसरी चीज़ है हमारे पास्ट के बारे में जानना, तीसरी चीज़ है हमारे फ्यूचर को बचाना, क्योंकि अगर अर्थ खत्म हो तो सब जाएंगे कहाँ पे, और चौथी बहुत सारी, ऐसे मैं बहुत सारी चीज़ें बता सकता हूँ कि क्या और कोई प्लानट है ऐसा सवाल, और पता करना कितना बड़ा है यूनिवर्स और यूनिवर्स के बाहर भी क्या है। जी हाँ, कई यूनिवर्स हैं, एक्चुअली एक यूनिवर्स नहीं है, आप लोग जानते होंगे ऑलरेडी। <clears throat> तो ये सब था सोलार नेबुला। तो हम जो सन के नजदीक थे, हमारा भी एक ऐसे सराउंडिंग, तो सन बीच में रहा था, उसके अराउंड सराउंडिंग में जो पार्टिकल्स थे वो घूमने लगे, घूमते घूमते क्या कर रहे थे, वो जमा भी हो रहे थे, उनके अंदर ग्रेविटेशनल फोर्स आ रही थी, ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। अब सब लोग बोलेंगे ये ग्रेविटेशनल फोर्स कहाँ से आ गई जी, उनका रीजन था कि ग्रेविटेशनल फोर्स आई क्योंकि उनका डेंसिटी अलग था, हर पार्टिकल की डेंसिटी अलग अलग थी, अलग अलग डेंसिटी के पार्टिकल अलग अलग ग्रेविटेशनल फोर्स से अट्रैक्ट हो रहे थे और ये अल्टीमेटली रिवॉल्व भी हो रहे थे, और इससे वजह से आज Solar system बन चुका है। तो आपको मैं यूनिवर्स, यूनिवर्स के अंदर गैलेक्सी, गैलेक्सी के अंदर बहुत सारे Solar system बता चुका हूँ। And gradually shaped into a spherical body. तो ये जो मास थे पहले ऐसे कचड़े जैसे, मतलब कैसे भी आड़े टेढ़े थे, लेकिन रिवोल्यूशन के वजह से धीरे धीरे घूमते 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 गोले हो गए। विद द ऑनगोइंग कूलिंग, तो ये क्या बोलते हैं, बोलते हैं धरती आग का गोला था। तो ये जब भी जमा होते हैं ना, जब शेप आता है तो ये आग निकाल, मतलब एकदम फायर बॉल था ये, और बाद में ठंडा होते गया। ठंडा क्यों होता है, क्योंकि जो अंदर की गैस थी वो बाहर निकल रही थी, इसे बोलते हैं डीगैसिंग। याद रख लीजिए, ये सब वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, डीगैसिंग। और ये जो आप पढ़ रहे हैं तो मैं बता दूं आपको, ये यूपीएससी तक के लिए आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, इतना टॉप नॉच नॉलेज है ये। With the ongoing cooling, the outermost layer called the crust, जो मैं बता रहा था crust mantle core, was formed. तो आउटर लेयर पहले ठंडी, आपको मालूम है कि चीज पहले, जैसे कि आप लोग अगर आयरन की बॉल को गर्म करो या कहीं पे मिला है, पहले गर्म कर दिया फिर ठंडा भी पहले बाहर का होगा, अंदर से वो बहुत गर्म रहेगा अभी भी। सेम हमारे अर्थ के अंदर है, आप लोग को छूटते ही बोलना है धरती के सरफेस का टेम्परेचर के कंपेयर में जो कोर, जो सेंटर में वो ज्यादा है, कोर में हमारा बहुत ज्यादा टेम्परेचर है। The temperature of the universe is of order of minus two seventy degree and earth interior is at more than four thousand. ये बता रहा है जब बन रहा था तब माइनस दो सेवेंटी डिग्री थे। देखिए पहले आग का गोला था, फिर इतना ज्यादा ठंडा हो गया कि पूरा माइनस दो सेवेंटी, आपका जो नाइट्रोजन का आप यूज करते हो वो माइनस वन नाइन्टी सिक्स पे होता है, ये उससे भी ज्यादा ठंडा था। फिर क्या हुआ, presently the average surface temperature of earth is very much हमारे सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है जो 14 टू 15 डिग्री है, लेकिन ग्लोबल वार्मिंग की वजह से टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। And the temperature at the core of earth is 6000 degree Celsius. तो देखिए कोर का भी बढ़ा और सरफेस का भी बढ़ा। दिस रिजल्ट, अच्छा ये क्यों होता है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है रेडियो एक्टिविटी। आपको बहुत सारे डाउट आते होंगे कि ये सब क्यों हो रहा है। तो अर्थ के अंदर बहुत सारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं, वो कंटिन्यूसली रेडिएट कर रहे हैं, और वो रेडिएशन क्या होती है, हीट दे रही है। जैसे कि अगर आप कहीं पे देखे रहे हैं ये पानी गर्म हो रहा है, तो उसके बाजू आपको जो एयर है वो हिलती डुलती दिखती होगी, इसे रेडिएशन बोलते हैं।
यही रेडिएशन एनर्जी अर्थ के अंदर रिलीज हो रही है और वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में, और इसलिए टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। और क्या हो रहा है मालूम आपको, जो चीज़ अपन हाथ अगर जोर जोर से रगड़ना शुरू किया, दो किसी भी चीज़ों को फटफट फटफट, जैसे लकड़ी से लकड़ी रगड़ने पे आग जल गई थी, इसी तरह से ये एट्रीशन, एट्रीशन बोलते हैं इसको। जब पार्टिकल पार्टिकल से, जब सॉइल का मॉलिक्यूल सॉइल से, तो इसे एट्रीशन बोलते हैं। ये एट्रीशन के वजह से क्या हो रहा है, हीट एनर्जी निकल रही है। So attrition and radioactive material plus earth का रिवोल्यूशन में बहुत सारे रीजन दे सकता हूँ, लेकिन मैं इसे स्टोर करता हूँ ताकि मैं फ्यूचर में आपको बता पाऊँ। तो इसीलिए बोल रहा हूँ आप बने रहिए, अपना सपोर्ट कंप्लीट दिखाना हमें, सो that कि हमारा इंटरेस्ट बना रहे। जितने लोगों तक शेयर कर सकते हैं इसे शेयर करना, क्योंकि यहाँ पे नॉलेज आपको पूरा टॉप नॉच का मिलेगा। This results in the temperature gradient. What is temperature gradient? Gradient मतलब आप कभी ढलान से रास्ता देखिए, एक ऊंचा रहता है एक नीचा रहता है, इसे ग्रेडियंट बोला जाता है। तो अर्थ के सरफेस पे टेम्परेचर जो है कम है कंपेरेटिवली जो अर्थ के अंदर में, तो ये ग्रेडियंट क्रिएट हो गया। Difference, what is gradient? Difference, difference. तो टेम्परेचर का डिफरेंस क्रिएट हो गया है कहां कहां पे, सरफेस और कोर के बीच में। Earth is however not linear and shows several kinks that are influenced by the. तो देखिए अर्थ लीनियर नहीं, सबको पता है ये तो एक जैसा नहीं है, मतलब हर जगह एक जगह, कहीं माउंटेन है, अगर हम बाहर से देखें तो ऐसा दिखेगा, लेकिन हम लोग जब सरफेस जाते देखते हैं कहीं माउंटेन है, कहीं खड्डा है, कहीं पर रास्ते हैं, ये सब चीज़ अलग अलग, तो अनइवन है। एंड इन्फ्लुएंस्ड बाय दी कन, और लीनियर सरफेस पे तो ठीक है, अंदर भी, अंदर भी वो सेम नहीं है कि आप जैसे हम लोग क्रस्ट मेंटल, जैसे हम फट से कैसे ये डायग्राम बनाते हैं, तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं इसको, तो ये बीच वाले को मेंटल बोल देते हैं, आउटर वाले को क्रस्ट बोल रहे हैं, कोर। ऐसा सिंपल नहीं है, क्रस्ट में भी अलग अलग लेयर है और सब लेयर भी सेम नहीं। जैसे ये अगर मैं क्रस्ट लूँ, ये क्रस्ट सब जगह एक जैसे नहीं है, एक जैसी डेंसिटी नहीं है, अलग है पूरा। और ये क्यों वेरी होता है? Compositional layering. The heat loss occurs by process such as conduction, convection and advection. What is conduction, convection? Conduction मतलब क्या, देखिए ये आयरन देखें आप लोग, यहाँ पे पार्टिकल एक दूसरे को गर्मी दे रहे हैं तो इसे कंडक्शन बोलेंगे। लेकिन व्हाट इज कन्वेक्शन? कन्वेक्शन मतलब ये मॉलिक्यूल अपना जगह, यहाँ पे देखिए मॉलिक्यूल का जगह छूट रहा है क्या? नहीं, ये बाजू बाजू में ही रहेंगे। कन्वेक्शन क्या, जब मॉलिक्यूल एक जगह से दूसरी जगह जाके हीट ट्रांसफर करे, इसे बोलते हैं कन्वेक्शन। कन्वेक्शन जनरली अर्थ के उसमें समझिए सरफेस है, अपवर्ड मूवमेंट देता है, इसे कन्वेक्शन बोलते हैं ज्योग्राफिकल लैंग्वेज। एंड एडवेक्शन क्या होता है? हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, जब एयर हॉरिजॉन्टली मूव हो सरफेस पे, उसे बोलते हैं एडवेक्शन। या हीट, हवा क्यों घूमती है? क्योंकि हीट एक्चुअली में लेफ्ट राइट हो रही है, इसलिए हवा भी लेफ्ट राइट होती है। सिंपल सी बात है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो कंडक्शन आप समझिए, देखिए चार चार तरीकों से हीट जाती है। एक होता है, आपको बताता हूँ, कंडक्शन, ये किसके अंदर होता है? मेटल के अंदर। दूसरा कन्वेक्शन, ये किसके अंदर होता है? फ्लूइड्स, जैसे लिक्विड्स के अंदर। Third advection. Advection, what is advection? Convection का ही फॉर्म है लेकिन हॉरिजॉन्टल ट्रांसफर होता है। और थर्ड इज रेडिएशन। रेडिएशन क्या है? यहाँ पे देखिए हमने सब जगह एग्जांपल ने बताया मॉलिक्यूल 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 यूज किया। रेडिएशन मॉलिक्यूल नहीं, सिर्फ एनर्जी ट्रांसफर होती है, बस ये ध्यान रखिए। इतना फर्क अगर आप लोग समझ पाए तो इजी। जैसे कि ये मॉलिक्यूल है, ये मॉलिक्यूल से इसने इसको हीट दिया तो ये कन्वेक्शन हो गया, लेकिन यहाँ पे से हीट ऐसे ट्रांसफर हो रही है बीच में से, सो, और कोई मॉलिक्यूल नहीं है, जस्ट ट्रांसफर हो रही है, तो ये हीट एनर्जी है। ठीक है, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है और इसे रेडिएशन बोलते हैं। ये कि ये मैंने वो जो एग्जाम आप लोगों को फोटो दिखाया था इसीलिए रखा था। ये देखिए यहाँ पे कोई चीज़ गर्म हो रही है तो वहाँ से देखिए ये निकल रहा है बिना किसी पार्टिकल को गर्म किए, तो ये रेडिएशन हो गया। देखिए अभी ये हाथ ताप रहा है, गांव में जनरली ऐसा होता है। कंडक्शन क्या है, देखिए आ, ये मेटल का बना है तो यहाँ पे आग यहाँ पे लगी है लेकिन ये ट्रांसफर हो रही है मॉलिक्यूल्स के थ्रू, तो इसे कंडक्शन। कन्वेक्शन क्या, देखिए मॉलिक्यूल एक जगह से ये गर्म हुआ, ये ऊपर अपनी एनर्जी पहुंचा रहा है, देखिए ठंडा दिखा, फिर नीचे ऐसे, तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे, मॉलिक्यूल अपना जगह चेंज कर रहे हैं कि नहीं, तो इसे कन्वेक्शन। कन्वेक्शन और भी है, देखिए ये भाप बन गया, ये भाप बन के पानी ऊपर उड़ रहा है या वेपर बन गया, तो देखिए ये भी ट्रांसफर कर रहा है एनर्जी, तो ये जो वेपर है वो भी कन्वेक्शन हो जाएगा। तो आपको होपफुली सब चीज़ें समझ पाओगे, एक बार में आप नहीं समझ पाओगे, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स लोगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे कोई क्वेश्चन पूछेगा आपसे तो आप थोड़ा इसे ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे। Whereas the heat generated is mainly in the form of primordial heat accrued during the formation of planet. तो ये क्या बोल रहा है, जो हीट आजकल बढ़ रही है वो बाहर से कोई ये ना सोच ले कि सन से आ रही है, सन से आ रही है नो डाउट, लेकिन वो सरफेस पे है, अंदर जो हीट बढ़ रही है वो क्यों है, क्योंकि जो अर्थ बन रहा था, तो अर्थ अभी भी बन रहा है और वो बनने के प्रोसेस में ये हीट जनरेट कर रहा है, और वो हीट जो बोल रहे हैं जो पहले से जमा है उन्हीं में शिफ्टिंग करके वो प्रोड्यूस कर रहा है, नया हीट नहीं ला रहा है कहीं से। Convection and advection being physical process, the earth material in the form of magma is simultaneously undergoing differentiation and mixing to cause depletion of original magma that was available during the early part of the planetary evolution.
फिजिकल देखिए यहाँ पे दो पा-, दो पार्ट है, पहले तो एडवेक्शन कन्वेक्शन क्या है, यहाँ पे हीट ट्रांसफर हो रहा है, लेकिन क्या ये एयर के थ्रू या ऐसे हो रहा है, लेकिन जो रियल में हीट और कैसे ट्रांसफर हो रही है, जो अर्थ के अंदर मैग्मा है वो अंदर की मैग्मा ऊपर आ रही है धीरे धीरे, और वो पहले क्या था ओरिजिनली किसके पास था, अर्थ के अंदर। बस इतना सा बताना चाह रहा हूँ। तो एक बार वापस से पढ़ देता हूँ आप लोग के लिए। Convection and advection being physical process, जो फिजिकल मतलब जो अर्थ सरफेस पे हो रही है। The earth material in the form of magma is simultaneously undergoing differentiation and mixing. Differentiation मतलब क्या, देखिए एक सेकेंड, ये समझिए अर्थ है, अर्थ के अंदर ये मैग्मा, तो ये रेड हॉट है, ऊपर जैसे ही धरती के ऊपर आता है ये तो ये ब्लैक कलर का हो जाता है। आप अपना डेक्कन प्लेटू देखिए, वो ब्लैक कलर का हो चुका है कि नहीं पूरा। सो, ये डिफरेंस चेंज हुए कि नहीं अकॉर्डिंग टू कहाँ पे निकला है, कैसे है। और यही जब पहले से जो पहले मैग्मा निकला था वो रेड कलर का था, तो अजोइक एरा बोलते हैं उसको, अजोइक एरा में, जो तमिलनाडु में आजकल प्रेजेंट है। ठीक है, इसे कंफ्यूज नहीं करना है कि आपके लेटेराइट सॉइल से, लेटेराइट सॉइल अलग कंडीशन है और अजोइक जो रेड सॉइल बनता है वो अलग कंडीशन है, दोनों में फर्क याद रखना है। तो ये लेकिन देखिए इसमें मैग्मा डिफ्रेंशिएट हुआ कि नहीं, अलग हो गया कि नहीं, अलग फॉर्म में दिखा कि नहीं, हाँ जैसे जैसे टाइम बीता वैसे वैसे। डेक्कन प्लेटू में काले कलर का था, उसमें बोलते हैं बसाल्टिक मैग्मा, दो टाइप, बसाल्टिक होता है और ग्रेनाइटिक होता है, तो डिफ्रेंशिएट होता रहता है। और हर जगह पे, इटली में यही निकलेगा, थोड़ा अलग फॉर्म में निकलेगा, ठीक है, हर जगह डिफ्रेंशिएशन होता है ऐसा। और अंदर अर्थ के अंदर लिक्विड फॉर्म में था, ऊपर आया तो सॉलिड हो गया, कितने सारे चेंजेस हैं, इसी को वो समझाने की कोशिश कर रहा है। Convection plays a major role in the driving the plates, convection, ठीक है, क्योंकि क्या हो रही है, ट्रांसफर हो रही है अंदर से। While advection gives rise to formation of ocean floor and other events like lava eruption on the surface. ठीक है, तो क्या क्या, एडवेक्शन एंड कन्वेक्शन, ये दोनों का रोल आपको समझना है। वह ये वन वन मार्क के अंदर है, तो कन्वेक्शन का रोल क्या है, ड्राइविंग द प्लेट्स, और इसका एडवेक्शन का क्या करना है, ocean floor and other events like lava, तो ये अंदर से ला रहा है, ये ध्यान रखना है।
अब मून के फॉर्मेशन को लेके भी बहुत सारे क्वेश्चन है, मून के फॉर्मेशन को लेके भी बहुत सारे, कुछ बोलते हैं कि मून को एक, एक कोई मेटेरॉइड था जो अर्थ को हिट किया, इसका बड़ा सा पार्ट निकाल लिया और जाके वो मून बन गया, और उसके जो रेमिनेंट्स हैं आज अटलांटिक ओशन में, तो या पैसिफिक ओशन में, सॉरी कहीं बताते हैं, दोनों में से एक ओशन है। दूसरा चीज़ है, या तो बोलते हैं कि अर्थ के अराउंड ही एक पहले से बॉडी, जैसे कि अर्थ रिवॉल्व हो रहा था ना पार्टिकल साइज में, फिर वो मास बन गया बड़ा सा अर्थ का, ऐसे ही कुछ एक अलग पार्टिकल था जो रिवॉल्व हो रहा था अर्थ के अराउंड, अब बहुत साल पहले नहीं था, लेकिन वो घूमते घूमते अर्थ के ऑर्बिट में आ गया ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन की वजह से, और वो आज हमारा सैटेलाइट हो चुका है। Formation of the earth from an asteroid like body to a spherical layered earth system. Asteroid मतलब कोई एस्टेरॉयड क्या होता है, स्पेस में कोई भी, स्पेस में बिखरा हुआ कोई भी पार्टिकल या बॉडी। तो ऐसे ऐसे पार्टिकल था एक दिन ऐसे सन के अराउंड घूम रहा था, आज जमा होके ये सब और एक प्लैनेट हो चुका है, ये बता रहा है, और वो भी लेयर उसके अंदर खुद की। अब ये गीगा एनम आप लोग जानते हो, इसका मतलब billion, is one of the most dynamic internal process of the earth, has expressed in the its early stage of evolution. तो ये सिर्फ एक लाइन है जिसे हमें पढ़ के आगे निकलना है। एक सेकंड से रब कर दूं। Note the step wise differentiation particularly at 0.3 MRE mean radius of the earth. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये रेडियस दिखा रहा है अर्थ का, क्योंकि वो पार्टिकल जमा करते रहेगा ना, ये पार्टिकल जमा करते रहेगा। अब पार्टिकल है ही नहीं, क्योंकि आप देखिए जो सन के अराउंड ऑर्बिट है उसमें सिर्फ अर्थ है, अब पार्टिकल्स नहीं है। जितने पार्टिकल जमा कर सके बना सकता है वो बन चुके हैं। Initiation of magma oceans at 0.5 MRE and segregation of core at 0.7। Image देखते हैं, ये देखिए, ये अच्छा ये आप लोगों को पता है ना, ये जर्नी अर्थ की बता रहा है यहाँ से जो गोल करके, ठीक है। तो इसमें अर्थ कोर का डिफरेंशिएशन मतलब कोर अलग-अलग पार्ट्स में भी और दिखेगा। सॉलिड कोर भी, कोर में भी दो, दो है, एक सॉलिड और एक liquid core and liquid core. और ये तो इसे बोल सकते हैं या तो outer core and inner core, ऐसे करके बोला जाता है। ये हम सब आगे करेंगे। और the overall size of the planet is increase because of addition of mass. जो मैं बताया आपको, अगर वो नेबुला की थियरी नहीं बताता तो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, लेकिन आप लोगों को ऑलरेडी ये सब चीज़ जानना चाहिए। As the earth clear its own orbit, तो देखिए वो ऑर्बिट वाला थियरी भी, जो कि सन के अगर आप देखोगे सन के रास्ते में जो ऑर्बिट मतलब क्या है, जहाँ पे अर्थ रिवॉल्व होता है। आप मुझे रिवोल्यूशन और रोटेशन में फ़र्क बताओगे, अर्थ रिवोल्यूशन और रोटेशन में फ़र्क बताओगे, ठीक है गाइस। तो गाइस ये अब हम यहाँ पे वीडियो को स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट टाइम जब हम मिलेंगे तब हम आगे कंटिन्यू करेंगे और ज-, जो वेरियस लेयर्स हैं, कोर, मेंटल, क्रस्ट, इसके बारे में, और ये वाला पार्ट जो है डिसकंटिन्यूटी क्या होती है, ये एस्थेनोस्फीयर, लिथोस्फीयर, मेसोस्फीयर, बैरिस्फीयर, ये सब क्या है, ये सब के बारे में और डिटेल में जानेंगे। सो गाइज अपना हेल्प और अपना सपोर्ट हमें दिखाते रहना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, इसे अपने दोस्तों में शेयर करना, और जितना हो सके आप जितने लेक्चर्स हमारे देख सकते हैं हमें देख के बताते रहना कि हमें कहाँ इंप्रूव करने की ज़रूरत है गाइज, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, till then bye bye and have a great and nice day ahead.